जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली पानी में दो लौंग माँ काली को चढ़ा देना, एक बार में सारे बंधे काम खुल जाएँगे। माँ काली खुद कार्य करेगी आपके, जब आप ये उपाय रोज़ाना कंटिन्यू लगातार पाँच दिन तक अपने घर में करेंगे। तो जो उपाय मैं आप सभी भक्तों को बताने जा रही हूँ, ये उपाय आज तक आपको जीवन में किसी ने बताया भी नहीं होगा और आप पहली बार अगर आप इस उपाय को करेंगे तो पहली बार में ही आपको इस कार्य के बेनिफिट दिखने लग जाएँगे, यानी कि चमत्कार दिखेगा। जब ये उपाय करेंगे तो आपका पहला काम जब ही बन जाएगा जब आप पहले दिन इस कार्य की स्टार्टिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को आज इस वीडियो में पूरी जानकारी के साथ ही बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी माता काली के भक्त हैं, ये उन्हीं भक्तों के लिए है खास जानकारी, ठीक है। अगर मैं आपको जो कार्य बताने जा रही हूँ इस वीडियो में, आप उस कार्य को एक बार करेंगे सच्चे मन से, इसमें आपका कोई पैसा नहीं खर्च होने वाला, ना कुछ खर्च होने वाला, बस थोड़ी सी आपकी हल्की सी मेहनत है जो कि आपको ये कार्य सुबह उठकर करना हो करेगा, कम से कम सात बजे करीब, ठीक है, करेक्ट सात बजे करीब आपको इस कार्य को करना हो करेगा। और इसमें आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होना है, बस थोड़ी सी आपकी मेहनत है। अगर मेहनत करोगे तो फल भी आपको ही प्राप्त होएगा, मुझे प्राप्त नहीं होएगा। मैं आपको केवल रास्ता दिखा सकती हूँ और बता सकती हूँ और ज्ञान दे सकती हूँ, बाकी करना ना करना वो आपके हाथ में है। लेकिन मैं इस बात की गारंटी दे रही हूँ, यदि पहली बार आप इस कार्य को करेंगे तो पहली बार में ही आपका काम पहला बन जाएगा। और जिस लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनके घर के सारे काम धंधे बंधे हुए होते हैं और बिजनेस करते हैं वो भी बंधा हुआ होता है, काम धंधा मतलब अच्छी तरीके से नहीं चल पाता है, कहीं नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं तो नौकरी भी नहीं लगती है, कई कई तरह की रुकावटें उनके कार्यों में आती हैं। तो रुकावटें अगर आपके कार्यों में आ रही हैं तो अब आपको घबराना नहीं है, बस माँ काली का ये उपाय करना है जो उपाय मैं बताने वाली हूँ। अगर आप पहली बार इस उपाय को करेंगे तो पहला कार्य माँ काली आपका खुद करके देगी और आपको सामने ही चमत्कार खुद अपनी आंखों से दिख जाएगा। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ आपको करना क्या है।
सुबह आपको उठना है, ठीक है। सुबह उठकर आपको स्नान करना है सात बजे से पहले, कम से कम आप उठना छः या तो साढ़े छः बजे करीब उठ के आपको स्नान करना है। स्नान करने के बाद आपको एक लोटा पानी का भरना है, बड़ा सा लोटा आपके पास होना चाहिए, उसे पानी का भर लो, ठीक है। जब आपने उस लोटे में पानी डाल लिया तो उसमें सबसे पहले आपको थोड़ा सा दूध मिलाना है, हल्का सा, एक दो बूंद दूध की डालनी है। दूध की बूंद डालने के बाद आपको एक दो बूंद सरसों के तेल की डालनी है और उसके बाद आपको उस पानी के अंदर दो लौंग डालनी है। थोड़े से आपको काले तिल कहीं भी मिल जाते हैं दुकान पे, आप काले तिल बोल देना, आपको दुकान वाला दे देगा। तो काले तिल आपको एक चुटकी डाल देना है उसी पानी में लोटे के में, ठीक है। तो जैसे ही आप ये कार्य कर लेंगे, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपने ये लोटे में सब चीज़ें डाल ली और माता काली का मंत्र बोलते बोलते ही डालना, ठीक है। मंत्र आपको वही मंत्र बोलना है, ओम क्रीन कालिकाई नमः, ये वाला मंत्र बोलना है और लोटे के पानी के अंदर डालते जाना है। तो जैसे ही आप ये सब चीज़ें उसके अंदर डाल देंगे तो आपको एक पान का पत्ता लेना है, ठीक है। पान के पत्ते पे आपको लाल सिंदूर लगाकर वो भी पानी में डाल देनी है। और जैसे ही आप ये कार्य कर देंगे तो उसको पानी का करना क्या है, आपको अपनी छत पे जाना है। छत पे जाकर माँ काली का नाम लेकर, बाबा भोलेनाथ का नाम लेकर, सूर्य देव का नाम लेकर माँ काली को वो पानी आपको धरती पर चढ़ा देना है, ठीक है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा सूर्य देव को सभी लोग जल चढ़ाते हैं, तो सेम वैसे ही तरीके से आपको माता काली को जल चढ़ाना है, सूर्य देव को नहीं चढ़ाना। लेकिन चढ़ाना उसी तरीके से जिस तरीके से सूर्य देव को चढ़ाया जाता है। तो यदि आप ये कार्य करना स्टार्ट कर देंगे अपनी पूजा पाठ में, अगर आप भक्ति पूजा पाठ करते हैं, मंत्र जाप करते हैं, माँ काली की सेवा करते हैं, तो ये कार्य आप ज़रूर करें। इस कार्य से आपके घर के सारे बंधे काम किसी ने बांध रखे हैं या तो फिर किसी भगत ने, तांत्रिक ने आपके सारे काम धंधों को बांध रखा है, तो आपके चुटकियों में सारे के सारे रास्ते माता काली खुद खोलेगी। और जो बनते बनते काम आपके बिगड़ रहे हैं, कोई काम बनता नहीं है, वो रास्ते भी आपके माँ काली खोलेगी। सारी चीज़ें जो बंधी पड़ी है आपके घर की, सब माता काली खोलेगी जब माता काली का ये कार्य करना शुरू कर देंगे। लगभग आप रेगुलर इसको करते रहें तो और भी अच्छा है। बाकी पाँच दिन आप करके देखो, आपका कार्य खुद बनेगा और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी करे।